हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग। स्वागत है आपका हमारे चैनल success manch में। आज मैं इतिहास जिन एस्पिरेंट्स ने वैकल्पिक विषय के रूप में चूज़ किया है, प्लस GS-1 के पेपर में जो इतिहास आता है, चाहे वो UPPSC का मेंस हो या फिर UPSC का मेंस हो या MPPSC का मेंस हो, हिस्ट्री तो हमेशा ही सेम रहती है। हिस्ट्री ऐसा सब्जेक्ट है जो ना बदलने वाला सब्जेक्ट है। तो आज हम उसकी क्लास करेंगे। इसमें जो GS पे इसमें हिस्ट्री में जो सेकंड नंबर का टॉपिक है, आरंभिक पशु चारण एवं कृषि समुदाय, पुरातात्विक साक्ष्य, नवपाषाण एवं ताम्रपाषाण संस्कृतियाँ, तो इसके बारे में हम करेंगे। इसका पहला पॉइंट हम पहले ही कर चुके हैं, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों को दे दिया है। नहीं तो आप हमारे चैनल पे भी विजिट करके इस वीडियो की सीरीज़ के बारे में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। और एक बार प्लीज़ जो भी व्यूवर्स हैं हमारे चैनल को ज़रूर विजिट कीजिएगा, क्योंकि इस पर ऐसी जानकारी उपलब्ध है जो आप लोगों के बहुत काम आ सकती है। तो इस पे प्री और मेंस दोनों से रिलेटेड हम लोग सीरीज़ चला रहे हैं, तो हो सकता है ऐसी कोई जानकारी हो जो आपसे मिस ना हो जाए, इसलिए प्लीज़ एक बार हमारे चैनल को विजिट कीजिए। पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो चलिए हम शुरू करते हैं आज GS as well as history as an optional subject जिसने चूज़ किया है उसके लिए आरंभिक संस्कृतियां जो थी हमारी उसके बारे में आज पढ़ते हैं। और हिस्ट्री हम आज ऐसे पढ़ेंगे बिल्कुल स्टोरी के टाइप में कि आप लोगों को कुछ भी लर्न करने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, टेक्निकल वर्ड तो ऑब्वियस से लर्न करने ही पड़ेंगे, किसी का नाम हो गया, ईयर हो गया, ये सब तो हिस्ट्री में मस्ट होता है लर्न करना। लेकिन हम ऐसे इतिहास को पढ़ेंगे कि बिल्कुल भी हम जैसे कोई स्टोरी पढ़ रहे हैं तो बिल्कुल इतिहास ईजी वे में हम लोगों को लर्न हो जाएगी। तो और हम बिल्कुल प्राचीन भारत के इतिहास से आज स्टार्ट करते हैं। इसमें सबसे पहले प्राचीन भारत को हमारे जो इतिहासकारों ने तीन काल में डिवाइड किया, प्रागैतिहासिक काल, आद्य ऐतिहासिक काल और ऐतिहासिक काल। ये मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ कि ये तीन काल में डिवाइड किस लिए किया गया था, तो इसके बारे में मैं थोड़ी सी और आपको जानकारी दे देती हूँ। ये जो काल का डिवीज़न था ये था जैसे सामग्री हमें मिली थी, पुरातात्विक साक्ष्य जिस हिसाब से मिले थे और जिस हिसाब से साहित्यिक स्रोत मिले थे, उसी के अकॉर्डिंग ये काल का डिवीज़न किया गया था। तो प्रागैतिहासिक काल में लिखित साक्ष्य उपलब्ध नहीं थे, लोग गुफाओं में रहते थे, आदि मानव की तरह निवास करते थे। लेकिन हाँ, चित्रकारी ज़रूर पाई गई है, जैसे कि आदमगढ़, भीमबेटका, इन तरह की गुफाओं में जो चित्र मिले हैं उसे हम प्रागैतिहासिक काल के अंदर रख सकते हैं।
तो इसमें लिखित साक्ष्य उपलब्ध नहीं थे, इसकी एक विशेषता ये थी। और इसमें पुरातात्विक साक्ष्य भी बहुत ही कम या नहीं के बराबर उपलब्ध थे। तो इसका अगर एग्जाम्पल देने को बोला जाए तो हम पाषाण काल की संस्कृति का एग्जाम्पल प्रागैतिहासिक काल के तौर पे दे सकते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे आद्य ऐतिहासिक काल की। आद्य ऐतिहासिक काल की मुख्य विशेषता ये है कि यहाँ पर लिखित साक्ष्य तो उपलब्ध थे, पर लिपि ऐसी ही उपलब्ध थी जो ऐसी गूढ़ लिपि थी कि उसे पढ़ा नहीं जा सका है अभी तक हमारे इतिहासकारों द्वारा, विद्वानों द्वारा। तो जैसे कि इसमें एग्जाम्पल देना हो तो आप सिंधु घाटी सभ्यता का एग्जाम्पल दे सकते हैं, हड़प्पा संस्कृति का एग्जाम्पल दे सकते हैं। तो ये आद्य ऐतिहासिक काल का काल ये वाला पीरियड था। ऐतिहासिक काल लिपि इसमें ऑब्वियस है, जब एक में लिपि ही मौजूद नहीं थी, सेकंड में लिपि मौजूद थी लेकिन पढ़ी नहीं गई है, थर्ड में होगा कि लिपि मौजूद भी थी, पुरातात्विक और साहित्यिक साक्ष्य दोनों मौजूद भी थे और उसे पढ़ लिया गया है, उसे मतलब कि जो भी चीज़ें उस समय मौजूद थी उसे ज्ञात कर लिया गया है, उसे लोगों तक पहुंचा दिया गया है। तो इस साक्ष्य पर हम ऐतिहासिक काल का डिवीज़न करेंगे। तो इसका जो हम एग्जाम्पल देंगे उदाहरण के तौर पर, ये होगा लगभग 600 ईसा पूर्व के बाद का काल, जो जिसे महाजनपद काल या जब बौद्धों का उदय हुआ था, जैनों का उदय हुआ था, उस टाइम के काल को हम ऐतिहासिक काल के रूप में जान सकते हैं, मतलब कि इसके बारे में पता लगा सकते हैं। तो होप आपको ये तीनों चीज़ें समझ में आ गई होंगी कि भारत जो प्राचीन भारत था उसके इतिहास को तीन कालों में किस हिसाब से डिवाइड किया गया था। प्रागैतिहासिक काल में डिवाइड किया था, लिखित साक्ष्य मौजूद नहीं थे जैसे कि पाषाण काल संस्कृति। आद्य ऐतिहासिक काल में जिसमें लिखित साक्ष्य उपलब्ध थे लेकिन जो लिपि थी वो अपठनीय थी जैसे कि हड़प्पा संस्कृति। और ऐतिहासिक काल में पुरातात्विक और लिखित साक्ष्य, साहित्यिक साक्ष्य दोनों मौजूद थे और दोनों पढ़े जा चुके हैं, पठनीय हैं। तो इसका लगभग महाजनपद काल 600 ईस्वी पूर्व के बाद का जो भी काल है वो ऐतिहासिक काल में आएगा। तो हम तीनों काल की डिटेल में पढ़ेंगे, मतलब कि प्राचीन भारत का इतिहास जो है ये तीनों कालों पर ही डिपेंड है। प्रागैतिहासिक काल का जो इतिहास है वो हम यहाँ पर 1000 ईसा पूर्व तक पढ़ेंगे। लगभग आपने देखा होगा कि 1750 ईस्वी के बाद से सिंधु घाटी सभ्यता का आरंभ हो जाए, सॉरी ईस्वी नहीं ईसा पूर्व, 1750 ईसा पूर्व तक, उसके बाद सिंधु घाटी सभ्यता का विकास शुरू हो जाता है। तो इससे पहले का जितना भी काल है उसे हम प्रागैतिहासिक काल के बारे में कहेंगे। और यहाँ पर 600 ईसा पूर्व तक, 600 ईसा पूर्व के पहले तक जितना भी काल था वो यहाँ पर आएगा आद्य ऐतिहासिक काल के अंदर। तो हम यहाँ पर बिल्कुल सीरियल वाइज एक एक चीज़ का अध्ययन करेंगे कि किस काल में किस हिसाब से चीज़ें थी, सभ्यता थी, साहित्य थे, संस्कृति किस हिसाब से थी, तो हम सब पढ़ेंगे। तो यहाँ पर आज मैं प्रागैतिहासिक काल के बारे में आपको बताऊंगी, जिसका जो पूरा हम अगर जोड़ें तो प्रागैतिहासिक काल को 5 लाख ईसा पूर्व से लेकर 1000 ईसा पूर्व तक में हम डिवाइड करेंगे। मोटा मोटा एक हिसाब बता रही हूँ मैं आपको। 5 लाख ईसा पूर्व से लेकर 1000 ईसा पूर्व तक प्रागैतिहासिक काल की क्लासिफिकेशन की जाएगी। अब इसके बीच में भी बहुत सारे क्लासिफिकेशन किए गए हैं, डिवीज़न किए गए हैं। चलिए इसके बारे में मैं आज आगे पढ़ते हैं हम लोग। देखिए, प्रागैतिहासिक काल को मोटे मोटे तीन तौर पे डिवाइड किया गया है: पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल और नव पाषाण काल। ये आप लोगों ने अपने स्कूल टाइम में ज़रूर पढ़ा होगा कि पूरा पाषाण काल में आग का आविष्कार हो चुका था, नव पाषाण काल में खेती करना लोग शुरू कर चुके थे, पहिए का आविष्कार हुआ था। तो इस टाइप से चीज़ें आपने, मतलब जो फैक्ट्स हैं, कुछ चीज़ें आप लोग पढ़ चुके होंगे पहले। आज मैं नॉर्मल आपको स्टोरी के तौर पे बताऊंगी कि लोग कैसे रहते थे, कैसे वहाँ अपना गुजारा चलाते थे, जीवन निर्वाह कहते थे, और सामाजिक क्रियाएं उनकी किस टाइप से थी, हम लोग वो पढ़ेंगे। कैसे औजार प्राप्त हुए हैं वो सब इसमें पढ़ाएंगे हम लोग, आज ये सब देखेंगे। पहले इसकी ईस्वी देख लेते हैं। ये सब जो याद करने की चीज़ें हैं वो तो आपको याद करनी ही पड़ेंगी। जैसे कि पूरा पाषाण काल का जो युग था उसे हम कहेंगे 5 लाख ईसा पूर्व से लेके 10,000 ईसा पूर्व तक पूरा पाषाण काल था। उसके बाद 9000 ईसा पूर्व से लेकर 4000 ईसा पूर्व तक मध्य पाषाण काल था, और 7000 ईसा पूर्व से लेकर 1000 ईसा पूर्व तक लगभग नव पाषाण काल था। अब ये जो बीच में जो एरा है, गैप है, ये बीच में जैसे कि मध्य पाषाण काल और नव पाषाण काल एकदम से तो नहीं आया होगा ना, बीच में कुछ तो चेंज, जैसे कि सर्दी और गर्मी ऋतुएं होती हैं, तो गर्मी के बाद डायरेक्ट ही बरसात तो नहीं शुरू हो जाती ना, या सर्दी तो नहीं शुरू हो जाती ना, बीच में कुछ ऐसे काल होता है जो मौसम बदलने में टाइम लगता है, तो वो बीच के काल वही हैं जो हमारे विद्वानों ने उस ईयर में गैप कर दिया है। इसीलिए तो इसमें आप लोग कंफ्यूज मत होना, हर जगह ये अलग अलग दिए हुए हैं। मैंने काफ़ी NCERT में सर्च करके ये डाटा आपको लेकर आई हूँ, तो NCERT में कुछ इस टाइप से दिया हुआ है, तो आप इस टाइप से लर्न कर सकते हैं। तो आज हम बात करेंगे पूरा पाषाण काल की। तो पूरा पाषाण काल में भी कई डिवीज़न है, क्योंकि 5 लाख ईसा पूर्व से लेके 10,000 ईसा पूर्व तक सिर्फ इतने बड़े पीरियड में सिर्फ पूरा पाषाण काल ही नहीं था, इसके अंदर और भी काल थे। मनुष्य ने बहुत ज़्यादा डेवलप हुए इस काल के बीच में, बहुत पार्ट्स आए। पहले मतलब कि लोग वहाँ पे गुफाओं में रहते थे और शिकार करते थे। धीरे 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 जब पूरा पाषाण काल के एंड एरिया आया 10,000 ईसा पूर्व तक, तो वो लोग आग का आविष्कार शुरू कर दिया, थोड़ा बहुत समुदाय में रहना भी शुरू कर दिया था और इस टाइप से बहुत सारी चीज़ें चेंजेस आए बहुत सारे इसके बीच में। तो आज हम पढ़ेंगे कि पूरा पाषाण काल में कैसे डिवीज़न हुआ और उसमें कैसे चेंज आए। तो आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी कि पहले प्राचीन भारत के इतिहास में तीन काल हैं, प्रागैतिहासिक काल, आद्य ऐतिहासिक काल और ऐतिहासिक काल। अब सबसे पहला पार्ट जो प्रागैतिहासिक काल है उसमें भी तीन काल हैं, पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल और नवपाषाण काल। अब जो पूरा पाषाण काल है उसमें भी तीन पार्ट हैं, चलिए वो देखते हैं। उसमें भी तीन पार्ट हैं, निम्न पुरा पाषाण काल, मध्य पुरा पाषाण काल और नव पुरा पाषाण काल। तो इसमें ये चीज़ें हैं, चलिए हम इसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं आगे। पूरा पाषाण काल का जो युग था ये मैंने पूरा प्रॉपर एज ये बता दिया इसमें 5 लाख ईसा पूर्व से लेके 10,000 ईसा पूर्व तक। इसमें जो तीन इनमें पार्ट डिवाइड किए हैं, निम्न पूरा पाषाण काल, मध्य पूरा पाषाण काल और नव पूरा पाषाण काल। इसका जो ईयर था वो है 5 लाख ईसा पूर्व से लेकर 50,000 ईसा पूर्व, निम्न जो पूरा पाषाण काल था। फिर धीरे धीरे जैसे कि डेवलप्ड होती है चीज़ें तो फटाफट वो चीज़ें आती हैं, जैसे कि यहाँ पे ईयर गैप बहुत ज़्यादा है, ये देखिए 5 लाख से 50,000, यहाँ पे ईयर गैप और भी कम हो गया है, 50,000 ईसा पूर्व से 40,000 ईसा पूर्व तक, और यहाँ भी कम हो चुका है 40,000 ईसा पूर्व से 10,000 ईसा पूर्व तक। तो ये जो पूरा यहाँ पर ईयर था वो इन तीन पार्ट्स में हमने डिवाइड कर दिया। हमने नहीं, जो हमारे इतिहासकार थे उन्होंने ये डिवाइड किया है। तो इसके हिसाब से हम लोग स्टडी करेंगे कि पूरा पाषाण काल तीन कालों में डिवाइड था, इन कालों में निम्न पूरा पाषाण काल, मध्य पूरा पाषाण काल और नव पूरा पाषाण काल। और इनकी जो ईयर्स हैं ये आपको लर्न करने पड़ेंगे कि ये तीन टाइप में थे। थोड़ा सा इसके बारे में हम डिटेल में आगे जानेंगे। इससे पहले मैं आपको ये बता दूं कि पहले जो हमारे जो काल थे वो 1776 में PF शुभ नामक एक इसमें इतिहासकार कहेंगे, उन्होंने जो हमारे काल को, तीनों कालों को पाषाण काल, कांस्य काल और लोह काल, तीन काल में डिवाइड किया था। बट जब बहुत सारे रिसर्च हुए, बहुत सारी मतलब कि टेक्निकल चेंजेस आए, तो लास्ट में भारतीय पाषाण काल संस्कृति का नामकरण यूरोप के अनुसार किया गया। पहले पता है, पहले डेनमार्क के हिसाब से किया गया था, डेनमार्क ने जो अपने संस्कृति का निर्धारण किया था उसके हिसाब से किया था, लेकिन बाद में चेंजेस आए, अंग्रेज़ों ने हमारे ऊपर शासन किया, तो उसके बाद से यूरोप में जैसे काल का डिवीज़न हुआ था वैसे ही इंडिया में भी हुआ। तो ये जो डिवीज़न मैंने बताया ये यूरोप के अकॉर्डिंग है। ये भी क्वेश्चन आ सकता है प्री में कि ये जो डिवीज़न है निम्न पुरापाषाण काल, मध्य पुरापाषाण काल या ना, तो ये किसके अकॉर्डिंग है, तो यूरोप के अकॉर्डिंग है ये डिवीज़न।
और इसमें एक बहुत ही महत्वपूर्ण व्यक्ति का मैं नाम लेना चाहूँगी जिनका नाम है रॉबर्ट ब्रूस फूट। इन्होंने सर्वप्रथम 1863 में, सबसे पहले इन्होंने ही 1863 में भारत के पुरापाषाणकालीन औजारों की खोज की थी। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण व्यक्ति हैं भारत के पॉइंट ऑफ व्यू से। इन्होंने पल्लावरम नामक स्थान पर प्रथम भारतीय पुरापाषाण कलाकृति खोजी थी। तो ये बहुत ही इम्पोर्टेंट व्यक्ति हैं। इनके बारे में भी आगे डिटेल में अगर जानेंगे, देखेंगे, कोई क्वेश्चन आया हो तो इनके बारे में भी जानेंगे कि कौन थे, इन्होंने क्या किया था, ये कौन से विभाग में काम करते थे।
The old stone age, जैसे कि हम लोगों ने देखा कि पूरा पाषाण काल की संस्कृति कैसी होती है। अब हम आगे के देखेंगे इसका सामाजिक जीवन किस हिसाब से था, कैसे था। तो ये 5 लाख ईसा पूर्व से लेकर 10,000 ईसा पूर्व तक इसका एरिया था, जो कि मैंने बताया। आग का आविष्कार इसमें लास्ट युग में हुआ, मतलब कि हम कह सकते हैं इसमें कि जब उच्च पूर्व पाषाण काल आया तब आग का आविष्कार हो चुका था। लोग झुंड में रहना शुरू कर चुके थे, लास्ट आते आते शिकार करते थे और एक जगह से दूसरी जगह घूमते थे। मतलब कि बहुत सारे बदलाव आए। शुरू में लोग शिकार करके खाते थे, रहते थे, लेकिन काफ़ी सारे इसमें बदलाव आए। पहले जो औजारों का प्रयोग किया जाता था वो जैसे कि चापर, चापिंग जैसी औजार का प्रयोग किया जाता था। इसके बारे में बता दूं कि ये पत्थर के टुकड़े होते थे जो नदी के किनारे पानी के बहाव में रगड़ जाते थे और चिकने और सपाट हो जाते थे। इसे पैबुल कहा जाता था। इनका जो आकार था वो गोल मटोल होता था। चापर बड़े आकार वाले एक उपकरण होते थे जो पैबुल से ही बनाए जाते थे और इसके ऊपर एक फलक निकालकर धार बनाई जाती थी। जैसे कि जो ये आप देख रहे होंगे वीडियोस में, इसमें काफ़ी चापर चापिंग संस्कृति के थे औजार थे। ऐसे कि हैंडेक्स संस्कृति के औजार थे। ये मुख्यतः अतिरिक्त पक्कम से प्राप्त किए गए हैं, जो कि साधारण पत्थरों से कोर और फ्लेक्स प्रणाली द्वारा निर्मित किए गए थे। और इस संस्कृति के जो बहुत अन्य उपकरण थे वो क्लीवर थे, स्क्रैपर थे आदि बहुत सारे उपकरण थे। आप वीडियो में देख सकते हैं कि कैसे उपकरण थे जो हाथ से पकड़ के मतलब कि जैसे कि जानवरों को मारा जाता था और अपनी रक्षा भी करने के लिए बनाए गए थे, पेड़ पौधों को काटने के लिए भी बनाए गए थे, इस टाइप में बनाए गए थे। और देखिए जैसे जैसे संस्कृति का विकास हुआ तो कुल्हाड़ी जैसे औजार भी बनने लगे लास्ट आते आते। आप देख सकते हैं इस वीडियो में कि इसमें देखिए कुल्हाड़ी जैसे औजारों का भी प्रयोग होने लगा था।
अब हम बात करते हैं कलाकृतियों की, पेंटिंग्स की। तो इस समय जो पूरा पाषाण काल में थे पेंटिंग्स हमें मिली हैं, हमें लिखित साक्ष्य तो कुछ भी नहीं मिले हैं, लेकिन हमें बहुत सारी पेंटिंग्स मिली हैं। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि लोगों को खाने का तो पता नहीं था कि कैसे खाना बनाते हैं, खेती कैसे करते हैं, रहते कैसे हैं झुंडों में, लेकिन उन्हें पेंटिंग कैसे आती थी। तो इसके बारे में मैं आपको बता दूं, जैसे कि पहले होता था कि 2-2 3-3 4-4 दिन तक बारिश होती थी, बर्फ़ पड़ती थी 4-4 दिन तक। तो लोग क्या करते थे, लोग बाहर तो खुले में रहेंगे नहीं, वो लोग जब बारिश होती थी तो गुफाओं में चले जाते थे। अब गुफाओं में 3-3 4-4 दिन तक वो लोग कोई बड़ा सा जानवर, हाथी या शेर टाइप में मार के रख लेते थे। पहले फूड पॉइजनिंग का कोई खतरा उन लोगों को पता नहीं था, 4-4 दिन तक वही खाते थे, शिकार जो करते थे वही वो लोग खाते थे। तो उसी से धीरे धीरे उन लोगों में मतलब झुंड बनाकर रहने की प्रवृत्ति धीरे धीरे विकसित हुई। प्लस जब वो 4-4 दिन तक एक ही जगह झुंड में रहेंगे तो उन लोगों को ना कुछ आखेट टाइप में, कुछ खेल टाइप में करने का चाहिए होता होगा। तो वो लोग या तो अपने बच्चों को सिखाने के लिए इस टाइप की यूज़ करते थे पेंटिंग्स बनाना। जैसे कि आप पेंटिंग्स में देख सकते हैं कि कैसी ऐसी पेंटिंग्स यूज़ हुई हैं, जैसे कि शिकार करते हुए देखिए, ये देखिए तीर धनुष जैसी पेंटिंग्स यूज़ हुई हैं। और तो ये हो सकता है कि ये अपने बच्चों को सिखाने के लिए या फिर खुद का टाइम पास करने के लिए इस प्रकार की पेंटिंग्स करते थे। तो ये ज़्यादातर आदमगढ़ में मिला है, भीमबेटका में की गुफाओं में मिली हैं। बहुत सारी ऐसी गुफाएं हैं जिनमें ये सब पेंटिंग्स प्राप्त हुई हैं। चलिए आगे हम बात करते हैं उन लोगों की लाइफस्टाइल कैसी थी, वो लोग कैसे जीवन जीते थे। तो उस समय के लोग थे वो झुंडों में नहीं रहते थे, वो लोग अलग अलग रहते थे, शिकार करते थे। लेकिन जब धीरे धीरे लास्ट टाइम आया तो जैसे मर जाते हैं लोग तो वहाँ पे उन्हें पत्थरों के नीचे दफनाया जाता था। उन्हें ये नहीं कि जैसे अब की तरह जलाया या दफनाया तो जाता था, लेकिन ना उनके ऊपर जैसे एक पत्थर टाइप में रख दिया जाता था या वहाँ दफना दिया जाता था ताकि वो पता रहे। उनकी समाधियाँ बना दी जाती थी। आपने बहुत सारी देखी, ये देखिए जैसे पत्थर की समाधियाँ आपको दिख रही हैं, इस टाइप से वहाँ पे समाधियाँ बना दी जाती थी। अब जैसे लास्ट टाइम आया, उच्च पूर्व पाषाण काल आया, तो उस समय आग का आविष्कार हो चुका था। लेकिन आग का आविष्कार इसलिए नहीं हुआ था कि लोग आग जला के खाना पकाने के लिए, उन जंगली जो जानवर थे बहुत बड़े बड़े, जैसे हाथी हो गया, शेर हो गया, इन लोगों से बचने के लिए आग का आविष्कार शुरू में किया गया, जैसे कि आप पिक्चर में देख सकते हैं। फिर धीरे धीरे उन लोगों को समझ में आया कि आग में पका के मांस को खाया भी जा सकता है। फिर पत्थरों को कैसे आग बनी अचानक से पत्थरों को रगड़ने से, ये सब आपने स्कूल एज में पढ़ा होगा। तो ये सब चीज़ें इसमें बताई गई हैं। तो आपको ये चीज़ें समझ में आ गई होंगी कि कैसे ये सारी कैसे डिस्कवर हुआ चीज़ें, आग का आविष्कार कैसे हुआ, पहले लोग कैसे रहते थे, तो ये सारी चीज़ें ऐसे ही धीरे धीरे पहियों का आविष्कार, खेती का आविष्कार, ये सब हुआ लास्ट में बिल्कुल जब आया नव पाषाण काल का युग, उस टाइम में हुआ। तो उसके बारे में भी हम बहुत अच्छे से पढ़ेंगे, क्या क्या पढ़ेंगे।
चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम देख लेते हैं कि पूरा पाषाण काल, सिर्फ हम अभी पूरा पाषाण काल की ही बात कर रहे हैं। तो पूरा पाषाण काल में कौन कौन सी साइट्स थी इंडिया में जहां पर पूरा पाषाण काल संस्कृति के अवशेष पाए गए हैं, सभ्यता के अवशेष पाए गए हैं। तो मैं इसमें तीनों साइट्स के बारे में अलग अलग बताऊंगी आपको। जैसे कि निम्न पुरापाषाण काल में कौन कौन से क्षेत्र आते थे। तो निम्न पुरापाषाण काल में उत्तर पश्चिम में सोहन घाटी, यहाँ पर इस साइड में ये एरिया है, उत्तर पश्चिम में सोहन घाटी जो कि पाकिस्तान में आती थी, ये वाला एरिया। उत्तर प्रदेश में मिर्जापुर जिले की बेलन घाटी तथा मध्य प्रदेश में भीमबेटका, ये आपको दिख रहा होगा। और मिर्ज़ापुर ज़िले में बेलन घाटी यहीं पे एरिया सिचुएटेड है उत्तर प्रदेश में। तो ये निम्न पुरापाषाण काल के महत्वपूर्ण क्षेत्र थे। ऐसे ही मध्य पुरापाषाण के क्षेत्रों की बात करें तो उसमें बेलन घाटी उत्तर प्रदेश में, जो बेलन घाटी बेलन नदी है उसमें उत्तर प्रदेश में वहाँ पर बेलन घाटी। ऐसे ही सोन घाटी जो मध्य प्रदेश में है, सोन नदी मध्य प्रदेश में जो सोन घाटी का ये वाला एरिया, और नर्मदा घाटी के किनारों पे कई ऐसे स्थान थे जहां मध्य पुरापाषाण काल के अवशेष प्राप्त हुए हैं। ऐसे ही उच्च पुरापाषाण काल की बात करें तो इसमें भी बेलन घाटी उत्तर प्रदेश और सोन घाटी मध्य प्रदेश, ये पूरा एरिया हम कह सकते हैं यहाँ पर हमें प्राप्त हुए हैं निम्न पुरापाषाण काल, मध्य पुरापाषाण काल और उच्च पुरापाषाण काल के जो भी क्षेत्र हमें प्राप्त हुए हैं वो यहाँ पर प्राप्त हुए हैं। महत्वपूर्ण तथ्यों की बात कर लेते हैं हम लोग, इम्पॉर्टेंट फैक्ट्स जो कि पूरा पाषाण काल के संबंध में है। बेलन घाटी और नर्मदा घाटी में पूरा पाषाण युग की सभी अवस्थाएं जो क्रमवार तरीके से विकसित हुई, मतलब कि पहले निम्न पूर्व पाषाण काल, फिर मध्य पूर्व पाषाण काल, फिर उच्च पूर्व पाषाण काल, तीनों जो काल हैं वो बेलन घाटी और नर्मदा घाटी में मुख्य रूप से पाई गई। इसके साथ ही गंगा, जमुना और सिंधु के मैदानी इलाकों में भी पूरा पाषाण काल की कोई जानकारी नहीं मिली है यहाँ पर, गंगा नदी, सिंधु नदी और यमुना नदी में। तो ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है, ये आपको प्री के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है। पूरा पाषाण काल के पशुओं के जीवाश्म मिले हैं किंतु मानव के जीवाश्म नहीं मिले। अपवाद स्वरूप नर्मदा नदी के जो घाटी है वहाँ पे हथनौरा मध्य प्रदेश नामक स्थान पे यहाँ मानव के कपाल के अवशेष प्राप्त हुए हैं। इसी तरह मध्य पुरापाषाण काल में हथियार बनाने के लिए क्वार्ट्जाइट की जगह जैस्पर और चर्ट जैसे चमकीले पत्थरों का प्रयोग किया गया है।
इसीलिए इसे फलक संस्कृति भी कहा जाता है। और सामुदायिक जीवन का विकास उत्तर पुरापाषाण काल में, मतलब कि जिसे उच्च पूर्व पाषाण काल भी कहा जाता है, वहाँ पर अधिक विकसित हुआ है, अधिक सुदृढ़ रूप से पाया गया है। अनेक व्यक्ति समूहों में रहते थे, परिवार जैसी संस्था का उदय यहीं से हुआ, जैसे कि मैंने अभी आपको बताया उच्च पूर्व पाषाण काल से। गुफाओं के अतिरिक्त झोपड़ियों का उपयोग आवास के रूप में किया जाने लगा लास्ट आते आते। गुफा चित्रकला से ज्ञात होता है कि लोग पशु चर्म का उपयोग वस्त्र के रूप में करते थे। पहले लोग पत्तों का यूज़ करते थे और धीरे धीरे पशु के चमड़ों का यूज़ करने लगे। और अपरिष्कृत औजार थे, जैसे कि मैंने आपको दिखाया वीडियोस में, इसका प्रयोग शिकार करने, पेड़ काटने आदि में किया जाने लगा। खाद्य सामग्री बहुत कठिनाई से एकत्रित होती थी, मतलब कि जो भी जानवरों को मारा जाता था उन्हें इकट्ठा दो-दो दिन दिन तक रखा जाता था और उसी को खाया जाता था। और शिकार से ही जीवन यापन होता था। खेती करना आता नहीं था, इसलिए जो पौधों से प्राप्त होता था वो चीज़ें इकट्ठी नहीं हो पाती थी। अब इसमें मैं जो मेन फैक्ट है वो आपको बता दूं पूरा पाषाण काल के, कि कृषि नहीं होती थी। लास्ट स्टेज आते आते थोड़ी बहुत कृषि की शुरुआत, लेकिन इसमें कृषि अगर पूछा जाए नॉर्मली कि पूरा पाषाण काल में कृषि होती थी, नहीं होती थी, स्थायी आवास नहीं होता था, बर्तन नहीं पाए गए हैं, पशुपालन नहीं होता था, कपड़ा नहीं होता था, पत्तों और जानवरों के चमड़ों का ही यूज़ किया जाता था। जीवन शैली होती थी जैसे कि बड़े-बड़े जानवरों का शिकार करते थे, खाद्य का संग्रह करते थे और उत्पादक नहीं बल्कि उपभोक्ता थे। बस प्राप्त करते थे लोगों से, जानवरों से, पेड़ों से, लेकिन उन्हें उगाना नहीं आता था, उत्पादक नहीं थे। मेन मैं औजारों की अगर आप लोगों को बात करूँ इसी काल में, तो निम्न पुरापाषाण काल में हाथ की कुल्हाड़ी, तक्षिणी, काटने का औजार प्राप्त हुआ है। मध्य पुरापाषाण काल में काटने के औजार जैसे कि फलक, बेधनी, खुरचनी, जैसे कि मैंने आपको वीडियोस में सब दिखा चुकी हूँ, ये सब मैं नाम अभी आपको बस बता देती हूँ। और उच्च पुरापाषाण में तक्षिणी और खुरचनी, आप लोग ये जब मेंस में आंसर राइटिंग करेंगे तो ये जब नाम देंगे तो इससे अच्छा इफेक्ट पड़ेगा आप लोग, बाकी तो स्टोरी की तरह ही आपको आंसर राइटिंग इसमें करनी होगी। तो आपको ये चीज़ अच्छे से समझ में आ गई होगी। तो यहीं ख़त्म होती है आज की ये वीडियो। होप आपको आज की वीडियो समझ में आई होगी पूरी। जो चीज़ें नहीं समझ में आई है, कुछ कन्फ्यूज़न है, कुछ डाउट है, तो आप हमको कमेंट करके पूछ सकते हैं, हम आपके कमेंट्स का जवाब ज़रूर देंगे। कमेंट का जवाब देने में लेट हो सकता है लेकिन जवाब ज़रूर मिलेगा। तो इसी तरह हमारे चैनल के साथ बने रहिए, हमारे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you, thanks for watching.